अब जो नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर है, चैप्टर नंबर थ्री, इसका नाम है एलिमेंट्री फंक्शंस। ठीक है जी, तो हमने इस चैप्टर में जस्ट तीन ही फंक्शंस के बारे में पढ़ना है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन, लॉगरिथम फंक्शन और ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के बारे में। तो सबसे पहले जी एक्सपोनेंशियल फंक्शन क्या होता है जी, हमें पता है जी एक्सपोनेंशियल फंक्शन को क्या लिखते हैं, ई एक्स पी ऑफ ज़ी। अगर हम रियल नंबर नंबर की बात कर रहे होते थे फिर हम वहाँ पे हम एक्स डिनोट करते थे, तो यहाँ पे हम लिख सकें लिखेंगे ई की पावर ज़ी, वहाँ पे हम लिखते थे ई की पावर एक्स। तो ज़ी में क्या लिख सकता हूँ, एक्स प्लस आयोटा वाई, अलग अलग कर सकता हूँ, और मैं यहाँ पे क्या लगा सकता हूँ, आयलर फार्मूला कि cos of y plus iota sine of y. ठीक है जी। अब यहाँ पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, इंपॉर्टेंट एम सी क्यूज भी है कि अगर हम ई की पावर ज़ी जो है एक्सपोनेंशियल फंक्शन है इसका मॉड लेंगे तो हमारे पास ई की पावर एक्स आएगा। क्यों आएगा, अब यहाँ पे देखें, यहाँ पे अगर मैं मॉड लूँ तो यहाँ पे cos square plus sine square, क्योंकि मॉड है तो अंदर वाली रकम नेगेटिव नहीं हो सकती, पॉजिटिव हो जाएगी, तो वो वन हो जाएगा हमारे पास, ये रिजल्ट आ जाएगा। ठीक है जी। तो उसके बाद इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं एक्सपोनेंशियल फंक्शंस की कि अगर मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो पावर्स क्या हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी, अगर एक डिवाइड हो रहे हैं तो नेगेटिव ऊपर जाके हो जाएगी, और इसी तरह डेरिवेटिव यही रहेगा, और कभी भी ये नेगेटिव मतलब ज़ीरो नहीं होगा, सॉरी ज़ीरो नहीं होगा, नेगेटिव हो सकता है, क्योंकि ये नेगेटिव हो सकता है। क्यों हो सकता है, क्योंकि अगर ई की पावर मैं लूँ आई पाई तो वो कॉस पाई बन जाएगा plus iota sine pi, sine pi तो ये ज़ीरो हो जाएगा, बाय द वे ये जो है ना कॉस पाई ये माइनस वन होता है, तो ये इसकी नेगेटिव वैल्यू माइनस वन आ सकती है। अच्छा भाई, ये इंपॉर्टेंट, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है याद रखने वाली कि जो एक्सपोनेंशियल फंक्शन है हमने रियल में पढ़ा है वो कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता, लेकिन लेकिन जो एक्सपोनेंशियल फंक्शन कम्प्लेक्स में है ये नेगेटिव हो सकता है। ये डिफरेंस है कम्प्लेक्स में और जो हमारे पास रियल में है एक्सपोनेंशियल के अंदर। ठीक है जी। और ये जो हमारे पास एक्सपोनेंशियल फंक्शन है पीरियोडिक फंक्शन होगा, मतलब इसकी वैल्यू रिपीट करेगी, मतलब अगर एंगल ऐड कर देना टू पाई एन इसी तरह। तो जस्ट इतना ही था इसको, इसके बारे में एक्सपोनेंशियल फंक्शन के। नेक्स्ट जो है वो लॉगरिथम फंक्शन है, और इसकी हमने दो तरह से डेफिनेशन की हुई है। इसकी पूरी डेरिवेशन है, लेकिन वो डेरिवेशन याद रखने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट फार्मूला याद रख लें, log of z is equal to log of z plus i, और ये क्या है argument of z। Argument of z असल में क्या है, जो एंगल बन रहा है, जिस तरह हमने प्रिंसिपल आर्गूमेंट्स पढ़ा है, ठीक है ना, तो ये भी आर्गूमेंट है। अब यहाँ पे डिफरेंस है, दो डेफिनेशन मैंने लॉग की लिखी हुई है। पहले में मैंने स्मॉल एल यूज़ किया है, दूसरे में कैपिटल एल, और इसी तरह मैंने आर्गूमेंट लिखा है तो यहाँ पे स्मॉल ए और यहाँ पे कैपिटल ए। अब ये क्यों किया है, अब ये बड़ा बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। अब यहाँ पे जो आर्गूमेंट, सिंपल आर्गूमेंट होता है वो हमारे पास क्या होता है, theta plus two n pi, और एन जो होता है वो इंटीजर से बिलोंग कर रहा होता है। मतलब क्या है कि आर्गूमेंट ऑफ जी स्मॉल जो लिखा हुआ है मैंने वो बड़े एंगल, मतलब एक से ज़्यादा एंगल होंगे, लेकिन अगर एन जहाँ पे ज़ीरो हो जाए, ये वाला ज़ीरो हो जाए, तो जस्ट थीटा रह जाएगा, वो क्या बन जाएगा आर्गूमेंट। इसको हमने कहा था प्रिंसिपल आर्गूमेंट।
ठीक है जी। प्रिंसिपल आर्गूमेंट और जो प्रिंसिपल आर्गूमेंट है वो सिंगल एक ही थीटा होता है हमारे पास, लेकिन जो जनरल है वो हमारे पास ज़्यादा होते हैं एक से, ठीक है जी। तो ये फार्मूले में डिफरेंट है। और लॉग ऑफ जी मॉड क्या है कि जो जी होगा ना उसका हमने मॉड लेके यहाँ पे लिख देना है प्लस आयोटा, और जो आर्गूमेंट हमने निकालना है प्रिंसिपल आर्गूमेंट, अगर हमारे पास उसके अंदर टू एन पाई ऐड करेंगे वो स्मॉल आर्गू स्मॉल एल लॉग की जी की बन जाएगी, और अगर वो हम स्किप कर देंगे टू एन पाई और जस्ट थीटा लिखेंगे तो हमारे पास आ। इसकी एग्जांपल देखते हैं जी, मज़ीद कंसेप्ट क्लियर होगा। एग्जांपल यहाँ पे तीन चार दी हुई हैं। पहली जो एग्जांपल है जी ये देखें, इसको मैंने पोलर फॉर्म में, सबसे पहले आपने क्या करना है, जो भी होगी उसको आपने पोलर फॉर्म में लिख लेना है। ये जो टू है वो मसले में हमारे पास क्या है, लॉग ऑफ जी है, तो ये लॉग ऑफ जी की जगह पे टू आ जाएगा, लॉग ऑफ टू, ठीक है जी। आयोटा आर्गूमेंट निकालना है जी। अब अब देखें दोनों, अब सबसे पहले टेन इनवर्स निकालें तो वो आता है जी सिक्सटी डिग्री, ठीक है जी, आ, मतलब पाई बाई थ्री आता है। अब दोनों नेगेटिव में तो वो थर्ड एंगल में है, तो क्या होगा जी, पाई बाई थ्री में से माइनस होगा पाई, ठीक है जी। तो जब माइनस होगा तो कितना आंसर आएगा, minus two pi by three, और उसमें अब अगर आप टू एन पाई ऐड कर देंगे वो सिंपल जी है और ये कैपिटल जी, ठीक है जी, अगर आप इसको स्किप कर दें टू एन पाई को। इसी तरह ये वाली एग्जांपल, ये वाली, अब यहाँ पे ये वाली एग्जांपल इंपॉर्टेंट है, एग्जांपल नंबर फोर आपने प्रूव करना है, है वो इस वैसे ही और लेकिन थोड़ा सा ट्रिकी है। अब देखें यहाँ पे पहले हम सिंपल इसके लिए निकाल लेते हैं आर ये और आर्गूमेंट ये है, तो आर का स्क्वायर करेंगे तो वो जस्ट क्या बन जाएगा टू। तो अब एंगल का स्क्वायर करें मतलब एंगल को हमने डबल करना है, तो pi by four plus pi by four pi by two, तो ये आ गया लेफ्ट हैंड साइड। इसी तरह राइट हैंड साइड लिखें, टू अंदर जाएगा तो ये दोनों साइडें बराबर होगी। हमने प्रूव करना था दोनों साइडें बराबर हैं, लेकिन इसके लिए दोनों साइडें बराबर नहीं है। तो ये देखें यहाँ पे एंगल कुछ और आ रहा है, यहाँ पे कुछ और है, तो ये दोनों साइडें बराबर नहीं है। तो ये एग्जाम्पल्स हो गई जी। उसके बाद लास्ट है जी हमारे पास ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। तो उस ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में क्या आते हैं, कौन से फंक्शन आते हैं, कॉस, साइन, टेन, ठीक है, और उसके जो रेसिप्रोकल्स वगैरह हैं। तो अब यहाँ पे देखिए हमारे पास ऑयलर फार्मूला है, अगर दोनों को ऐड कर देंगे तो हमारे पास कॉस ऑफ एक्स की वैल्यू निकलती है और इसी तरह साइन ऑफ एक्स की वैल्यू निकलती है। आयोटा आई एक्स प्लस मतलब कॉस ये है और ये यहाँ पे टू आयोटा आ जाएगा, कॉस में प्लस आएगा क्योंकि वो इवन फंक्शन है और इसमें नेगेटिव आ जाएगा जी। अगर मैंने जी में बात कर रहा हूँ तो ये हमारे पास फार्मूला है। और इसी तरह अगर मैं बात करूँ टेन की तो वो क्या होगा, साइन ओवर कॉज, कॉट की बात करूँ जी कॉज ओवर साइन, ठीक है ना। इसी तरह हम वो दूसरे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन लिख सकते हैं। इतना ज़्यादा नहीं ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के बारे में बताया हुआ इसमें इस चैप्टर में। बाकी डेरिवेटिव लेंगे तो वो डेरिवेटिव सिंपल वही है जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन मतलब साइन का कॉज होता है और कॉज का माइनस साइन, ठीक है ना। तो बाकी जो फार्मूले हैं वो भी उसी तरह ही रहेंगे, ठीक है जी। तो ये हमारा चैप्टर नंबर थ्री भी कंप्लीट हो गया।